स्री लंका को निदाहस टीबीस ट्रॉफी में सोमवार को टीम इंडिया के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले जोरता जटका लगा है श्री लंका के कप्तान दिनेश चंदीमल को धीमे ओवरेट के कारण दो टीबीस माचों के लिए सस्पेंट कर दिया गया है चंदीमल का बाहर होना श्री लंका के लिए जटके वाली खबर है बतादे की निदाहस ट्रॉफी के पहले माच में टीम इंडिया को मात देने वाली श्री लंका को अपने दूसरे मैच में बांगलादेश के हाथों पांच विकेट की करारी शिकस्ट जेलनी पड़ी थी बांगलादेश के खिलाफ हुए पिछले माच में पोवन इर्धारित समय में कम ओवरेट होने के कारण ICC ने जुर्माने के तौर पर चंदीमल को दो माचों के लिए निलंबित किया है प्रेस रिलीज के मताबिक खिलाडियों की साथ फीस अधी मेच फीस भी काटी जाएगी बांगलादेश की टीम भी ओवरेट में पीछे की इसलिए उनके कप्तान महमुद दॉला को बीस फीस अधी और टीम के खिलाडियों को दस फीस अधी मेच फीस के जुर्माने की सजा सुनाई गई है थैंक्स फो